अगर है अपनी सेहत से प्यार तो करें Subscribe myUpchar और बेल आइकन दबाएं हर दिन हेल्थ टिप्स पाने के लिए।
गर्भिणी को दी जाने वाली औषधियों की आज हम चर्चा करेंगे। चतुर्थ मास में गर्भ के सभी अंग प्रत्यंग अच्छी तरह से विकसित होना आरंभ हो जाते हैं। हृदय की धड़कन तथा हृदय का स्वरूप भ्रूण में पूर्ण रूप से व्यक्त हो जाता है। तो अब इस प्रकार गर्भिणी का हृदय एक और बालक का हृदय एक, इसलिए गर्भिणी को डबल हार्टेड लेडी या द्विहृदया कहा जाता है। इस द्विहृदया लेडी में जो भी इच्छाएं उत्पन्न होती हैं, भोजन को खाने की, कपड़े को पहनने की या घूमने फिरने की, इन्हें दौहृद कहा जाता है तथा इसका जो है परिवार वालों को सम्मान करना चाहिए। चतुर्थ मास में अब हृदय से संबंधित प्राय सभी विकार, इन चार औषधियों का उल्लेख हम जो करेंगे उनको सेवन करने से वो विकार न्यूनतम होंगे या सबसे कम होंगे या नहीं होंगे। इनमें दी जाने वाली चार औषधियों में अनंतमूल या धमासा, कृष्ण सारिवा, पद्मा एवं यष्टि का उपयोग किया जाता है। इन औषधियों के सम्मिलित प्रयोग करने से बालक में चेतना धातु और हृदय का विकास ठीक से होता है। सबसे पहले धमासा को देखते हैं। इसे लैटिन में फेगोनिया क्रेटिका कहा जाता है, इंग्लिश में खोरासन थॉर्न कहा जाता है। यह लघु स्निग्ध गुण वाली, कषाय रस वाली, मधुर रस की, मधुर विपाक की, उष्ण वीर्य वाली औषधि है। इसे गांधारी भी कहते हैं। यह अफगानिस्तान के गांधार प्रदेश की होती थी। इसके सेवन से शरीर में बर्निंग सेंसेशन सबसे कम होगा, बालक प्यास से कम पीड़ित होगा। यह डायबिटीज की भी अच्छी औषधियों में से एक है और किसी प्रकार की गिडीनेस, भ्रम या चक्कर को यह रोकती है। नंबर दूसरी औषधि है कृष्ण सारिवा। इसे लैटिन में हेमीडेस्मस इंडिकस कहते हैं तथा इंग्लिश में इंडियन सर्पासिरेला इसका नाम है। यह गुरु स्निग्ध गुण वाली, मधुर रस की, मधुर विपाक की, शीत वीर्य वाली औषधि है। इसके सेवन करने से बालक में डाइजेशन ठीक होगा, भोजन के प्रति रुचि उत्पन्न होगी, ब्रोंकियल अस्थमा नहीं के बराबर होगा, कफ की प्रॉब्लम सबसे न्यूनतम होगी। यह रक्त प्रदर, इंडोमेट्रोसिस या ज्वर अतिसार को रोकने में सहयोगी औषधि है। यह शुक्र को बढ़ाएगी, उसमें कंडू या ईचिंग प्रॉब्लम सबसे कम करेगी, कुष्ठ या त्वचा के विकार को रोकेगी। यह डायबिटीज की अच्छी औषधि है तथा मुख से, दांत से, जीभ से एवं कान से किसी प्रकार की दुर्गंध आने को यह रोकती है। तीसरी औषधि है पद्मा। इसे भारंगी भी कहा जाता है। इसके इस पेड़ के पुष्प जो है कमलवत होते हैं, अतः इसे पद्मा कहा जाता है। इसका लैटिन नाम है क्लिरोडेंड्रम सिरेटम। यह लघु रूक्ष गुण वाली, तिक्त रस वाली, कटु विपाक वाली, उष्ण वीर्य वाली औषधि है। इसके सेवन करने से डाइजेशन ठीक होगा, रक्त पित्त नहीं होगा, किसी प्रकार की स्वेलिंग नहीं आने पाएगी, कफ और ब्रोंकियल अस्थमा और रेस्पिरेटरी डिसीजेज सबसे कम होंगी या नहीं होंगी। नाक से पानी का बहना उसे यह रोकती है। यह कृमि को भी रोकती है तथा होने वाले बर्निंग सेंसेशन, दाह और ज्वर को यह नष्ट करती है। चौथी औषधि है मधुयष्टि। इसे ग्लिसराइजा ग्लैब्रा कहते हैं तथा इंग्लिश में लिकोराइस कहा जाता है। यह गुरु स्निग्ध गुण की, मधुर रस की, मधुर विपाक की, शीत वीर्य वाली औषधि है। इसके सेवन करने से बालक के नेत्र सुंदर, सुदृढ़ और मजबूत होंगे, बल और वर्ण बहुत बढ़िया बनेगा, शुक्र धातु अच्छी बनेगी, उसके केश लंबे होंगे, घने होंगे, स्थिर होंगे तथा इसका जो स्वर होगा बड़ा मीठा होगा, मधुर होगा, बादल की गर्जना जैसा गंभीर होगा और पित्त अनिल के और रक्त के रोगों को रोकता है। यह छर्दी या विष को रोकेगा और मानसिक दृष्टि से बालक मजबूत और स्वस्थ होगा। यह जो है मधुयष्टि से उत्पन्न होगा। अतः चतुर्थ मास की इन औषधियों को देने से बालक के हृदय और चेतना धातु बहुत ही सुंदर और सुदृढ़ बनेंगे।
अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।